Welcome to the online class the Good Shepherd Education Centre अथवा Asha National English School से हिंदी की शिक्षिका मिसेस अग्निहोत्री। आज की क्लास कक्षा तीन के विद्यार्थियों के लिए है, जिसमें हम द्वितीय प्रश्न पत्र से पाठ तीन का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है संज्ञा। अब आप उपयुक्त चित्र, निम्नलिखित चित्र को ध्यान से देखें, पढ़ें व समझें। उपयुक्त चित्र एक उद्यान का चित्र है, जिसमें खेलते बच्चे, गेंद, व्यक्ति, फूल, तितलियाँ, पेड़, माली, चिड़िया आदि दिखाई दे रहे हैं। व्याकरण में इन शब्द, इन सब का हम इनके नाम से ही पहचानते हैं। हमारे आसपास हमें जो कुछ भी नज़र आता है, वह कोई ना कोई नाम अवश्य होता है। किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, स्थान या भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं, जैसे मीरा, कुत्ता, दिल्ली, खुश आदि। व्यक्तियों के नाम मजदूर, किसान, डॉक्टर, डाकिया, माली, ये सब आपके व्यक्तियों के नाम हैं। वस्तु जैसे पंखा, ताला, शंख, हथौड़ा। प्राणियों के नाम तोता, तितली, भालू। संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। अब आइए हम देखते हैं व्यक्तिवाचक क्या है। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है? जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान का पता चलता है, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे ये कबीर जी हैं, ताजमहल सुंदर है। इस वाक्य में कबीर जी व्यक्ति विशेष हैं व ताजमहल स्थान विशेष के नाम है। दूसरा है जातिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी प्राणी, पदार्थ या समुदाय की पूरी जाति का बोध होता है, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मछली पानी में है, गाय घास चर रही है। इन वाक्यों में इन वाक्यों में गाय और मछली शब्द से किसी विशेष गाय या विशेष मछली का बोध ना होकर इनकी संपूर्ण जाति का बोध होता है। भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं? जिन शब्दों से किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दोष, स्थिति या भाव आदि का पता चलता है, वे शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे निकिता और रोहन में मित्रता है। इन फलों की मिठास के क्या कहने। इन वाक्यों में क्रमशः मित्रता व मिठास भाव संज्ञा है। आइए अब हम आपकी बुक से संबंधित एक्सरसाइज को देखें। निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञा भाववाचक है? सौंदर्य। निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञा व्यक्तिवाचक है? रामदेव। संज्ञा के कितने भेद हैं?
तीन, मैं दिल्ली में रहता हूँ, रंगीन शब्द में संज्ञा का कौन सा भेद है? व्यक्तिवाचक। संज्ञा शब्दों पर गोला लगाइए। अब आप इन सारे शब्दों में से संज्ञा शब्दों को छांटकर उनमें गोला लगाइए। संज्ञा शब्दों के सामने उनके भेद लिखिए व उनके वाक्य बनाइए। जैसे बालक जातिवाचक संज्ञा है, बालक खेल रहा है। अब आपके बुक से संबंधित दो प्रश्न पूछे गए हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? उदाहरण भी लिखिए। भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं? उदाहरण भी लिखिए। आइए, जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान का पता चलता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, राहुल, नीना। भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं? जिन शब्दों से किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दोष, स्थिति या भाव आदि का पता चलता है वे शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। ये आपके पुस्तक से संबंधित क्वेश्चन आंसर थे। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पार्ट चार का अध्ययन कराएंगे। धन्यवाद।